हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखने जा रहे हैं एसक्यूएल सर्वर का इंस्टॉलेशन। सो SQL Server के डिफरेंट डिफरेंट एडिशंस अवेलेबल हैं, enterprise edition, standard edition, BI edition, business intelligence और इसके अलावा बाकी एडिशन है parallel data warehouse, web edition, developer, express, express local DB. तो आइए अपन डायरेक्टली चलते हैं कौन सा एडिशन डाउनलोड करना है और क्या करना है। सो मैं चलता हूँ ब्राउजर पे डायरेक्टली। सो आप आइए ब्राउजर पे और यहाँ पे सर्च कीजिए एसक्यूएल सर्वर एंड then तो आपको जो पहला लिंक मिलेगा एसक्यूएल सर्वर डाउनलोड, इस लिंक पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको क्या क्या मिल रहा है। SQL server Azure, SQL server on Edge, that's for IoT one, और एसक्यूएल सर्वर ऑन प्रीमाइसेस, इसमें बिजनेस इंटेलिजेंस, क्रिटिकल एप्लीकेशंस और अदरवाइज आपको फ्री एडिशन चाहिए कि ये ट्रायल है, आप देख सकते हो पेड वर्जन से अबव वाले, एंड नीचे डेवलपर एंड एक्सप्रेस दोनों वर्जन ये आपके लिए फ्री हैं। तो एक्सप्रेस एक ट्रिम्ड वर्जन है और डेवलपर फुल फ्लैश एडिशन है जो कि आप learning point of view use कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड करूंगा और आपको सजेस्ट करूंगा आप डेवलपर एडिशन डाउनलोड कीजिए और इंस्टॉल कीजिए। तो मैं इस डाउनलोड लिंक पे क्लिक करता हूँ तो ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा अभी। तो ये डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है, तो ये डाउनलोड हो चुका है। मैं अब इसको ओपन कर देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन चालू हो गया है। तो अभी आपके पास इसमें तीन ऑप्शन आ रहे हैं, basic, custom and download media. तो बेसिक में क्या रहेगा, डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन के साथ ये सब कुछ इंस्टॉल कर दे, जो भी बेसिक रिक्वायरमेंट है वो इंस्टॉल कर देगा। कस्टम में आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार कर सकते हैं और download SQL server setup file में आप सेटअप फाइल अभी डाउनलोड कर लीजिए एंड आपको लगता है आपको बाद में चाहिए तो you can do the things. तो फिलहाल अपने लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू अपन को चाहिए बेसिक वन, तो सेलेक्ट द बेसिक टाइप। और आपको मोर एडवांस जाना है तो आप कस्टम पे भी कर सकते हैं। सो सिंपल से बेसिक्स है जो है कम टाइम में इंस्टॉल हो जाएगा और कस्टम में आपको अगर आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो जो चीज़ें डालोगे तो आपका इंस्टॉलेशन टाइम भी उतना ही लगने वाला है। तो मैं क्लिक करता हूँ कस्टम पे फिलहाल, तो आपको आइडिया लग जाएगा। अगर आपको बहुत सिंपली जाना है तो आप बेसिक सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैं मीडिया बता रहा कहाँ इंस्टॉल करना है। So I it's by default going to C and so it downloadable. ये डाउनलोड करेगा अराउंड 1426 MB। तो मैं इसको करता हूँ इंस्टॉल। जैसा अभी आप नीचे देख सकते हैं एसक्यूएल सर्वर का लिनक्स एडिशन भी अवेलेबल है। इस लिंक पे आप क्लिक करके अगर आप लिनक्स यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। So it will take some time. अभी डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है और डिपेंड है आपके इंटरनेट की स्पीड पे, आपका इंटरनेट फास्ट तो इजीली डाउनलोड हो जाएगा। तो मैं यहाँ कुछ सेकंड वेट करता हूँ।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी डाउनलोड होने वाला कंप्लीट। तो मेरे को अराउंड पाँच से सात मिनट लगे इसको डाउनलोड होने में। अब एसक्यूएल सर्वर का इंस्टॉलेशन चालू हो गया है, तो आप देख सकते हैं आपका ऐसा कुछ विंडो नजर आएगा। अब यहाँ पे आप क्लिक कीजिए इंस्टॉलेशन पे। तो अब आपको जिस टाइप का इंस्टॉलेशन करना है आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैं यहाँ तो new SQL server stand alone और install SQL server reporting services, management tools, data tools, तो काफ़ी सारे अलग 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 हैं इसके अंदर। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, new SQL server stand alone installation, तो मैं ये इस पर क्लिक करता हूँ। तो मुझे ये नया सर्वर डालना है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये अभी चालू हो जाएगा। तो मैंने इस पर क्लिक किया है। सो because ये फ्री एडिशन है, सो इसमें की प्रोवाइड करने की आपको ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट कीजिए, टर्म एंड कंडीशन जो भी आप एक्सेप्ट कर लीजिए। अगर आपको अपडेट चेक करते रहना है तो आप इसको टिक कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको अनचेक भी रख सकते हैं। सो ये अभी मेरे में अपडेट की सर्विस बंद है, इसीलिए आपको बता रहा है कि अपडेट चेक नहीं कर पाएगा। अपन आगे चलते हैं। तो ये रन चेक कर रहा है जो भी है। अगर यहाँ पे कुछ मिसिंग है तो आपको बता दिया जाएगा, एरर मिल जाएगी, वार्निंग है तो आप इसको इग्नोर मार सकते हैं। एंड then अपन चलते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे आपको फीचर्स पूछे जा रहे हैं, आपको कौन कौन से फीचर्स इंस्टॉल करने हैं। ओके, तो यहाँ देख सकते हैं बहुत सारी चीजें हैं जो आपको, आपको इसमें से कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना है। अगर आप बेसिक करेंगे तो ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, एडवांस में आप सॉरी कस्टम है इसलिए आपको भी पूछा जा रहा है। तो मुझे यहाँ डेटाबेस इंजन चाहिए एंड मुझे क्लाइंट्स एंड जो भी चाहिए। तो ये बाय डिफॉल्ट मैं क्या करता हूँ, सिलेक्ट ऑल ही कर देता हूँ। तो मोस्टली मुझे सब चाहिए एक या दो फीचर्स को छोड़ के, तो मैं फिलहाल मैं सब भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। सो आप देख सकते हैं इसको जितना स्पेस चाहिए बता रहा है कि that need that much of space. अब मैं इसको करता हूँ नेक्स्ट। यह है इंस्टेंस का नाम, बाय डिफॉल्ट इंस्टेंस का नाम जो आपके सर्वर का नाम आएगा M S S Q server है। अगर यहाँ पे आपको कस्टम नेम देना है तो आप अपना नाम कुछ भी डाल सकते हैं। मैं डिफॉल्ट यही नेम लेके चलता हूँ। अगर आपको चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हैं। तो ये पॉलीबेस के लिए है, यूज स्टैंड अलोन पॉलीबेस, फिलहाल मैं वही यूज करने वाला हूँ। पॉलीबेस के बारे में अपना आगे बात करेंगे।
क्योंकि मैंने machine learning की सर्विसेज एंड बाकी सब डाली तो उसके लिए मुझे जे भी लगाना पड़ेगा। तो इंस्टॉल करना पड़ेगा जे आर की बाय डिफॉल्ट सिस्टम है मेरे पास अभी इंस्टॉल्ड नहीं है मेरे कंप्यूटर में। अगर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है तो आप यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके अपनी जे की लोकेशन सेलेक्ट यहाँ पे दे सकते हैं। क्योंकि मेरे सिस्टम में नहीं है इसलिए मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ साथ साथ। तो ये जो सर्विसेज हैं एसक्यूएल सर्वर जब इंस्टॉल होगा उसकी सर्विसेज हैं, तो उनका टाइप है कब ये ऑटोमेटिक चालू होगी, मैनुअल चालू होगी या डिसेबल्ड है। तो आपको जैसा भी करना है इनको, आप इनका बिहेवियर चेंज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है ऑटोमेटिक रखनी है यू कैन पुट ऑटोमेटिक. आपको लगता है मैनुअल करनी है मुझे स्टार्ट सर्विस कंप्यूटर चालू होने के बाद, तो वैसा कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट मैं इसका डिफॉल्ट बिहेवियर जो है जैसा है वैसा ही रहने देता हूँ मैं, और नेक्स्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। अब है ऑथेंटिकेशन मोड। अब एसक्यूएल सर्वर का ऑथेंटिकेशन कैसे करना है, तो यहाँ पे एक तो विंडोज ऑथेंटिकेशन, मतलब जब आप कंप्यूटर चालू करते हैं तो वही जो कंप्यूटर के दौरान आप लॉगिन किया वही ऑथेंटिकेशन लिया जाए, या मिक्स मोड, तो मिक्स मोड में आपको एक पासवर्ड भी प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो बाय डिफॉल्ट यूजर नेम ऐसे ही होता है और उसका पासवर्ड जो भी आप डिफाइन करोगे वो आप प्रोवाइड कर सकते हो। तो मैं यहाँ कुछ पासवर्ड डाल देता हूँ। तो मैंने ये पासवर्ड डाल दिया, करंट यूजर जो विंडोज का वो भी मैं ऐड कर देता हूँ। एंड बाकी आपको भी सब कुछ डिफॉल्ट लेते हुए आगे बढ़ना है। नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। बाय डिफॉल्ट टेबुलर मोड भी लेना है मुझे। ऐड करंट यूजर यहाँ पे भी आप कीजिए। नेक्स्ट, ये पोर्ट नंबर है, तो डिफॉल्ट अगर पोर्ट फ्री है तो ये, अदरवाइज आपको अगर लगता है दूसरी पोर्ट पे चाहिए तो you can define another port here. यहाँ पे आपको मास्टर नोड के बारे में पूछा जा रहा है। तो अगर आप हडूप या machine learning कुछ ऐसा यूज कर रहे हैं तो आपको ये कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, क्योंकि ये सर्विस मैंने इंस्टॉल की है तो मैं इसको कॉन्फ़िगर डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन लेके चलता हूँ। पर अगर आप बेसिक केवल एसक्यूएल कर रहे हैं तो आपको इस सर्विस की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे भी मैं करंट यूजर कर देता हूँ। इसको आप इग्नोर मारते हुए आगे चलिए। टर्म एंड कंडीशन क्यों आर आप इंस्टॉल कर रहे हैं उसके लिए term and condition install accept करनी पड़ेगी आपको। सेम वे फॉर पाइथन भी करना पड़ेगा। बिकॉज मैंने Python R and custom machine learning regarding setup select किया है। अगर आप बेसिक लेते हैं और आपको ये नहीं चाहिए तो आप अनचेक कर सकते हैं, तो आपको ये कुछ नहीं पूछी जाएंगी। ये स्टेप एक्स्ट्रा है अगर आप कस्टम इंस्टॉलेशन करते हैं तो। तो ये कंडीशन एक्सेप्ट कर चुका हूँ मैं, नेक्स्ट पे चलता हूँ। तो यहाँ पे आपको सारे फीचर्स बताए जा रहे हैं जो जो इंस्टॉल होने वाले हैं। राइट, आप देख सकते हैं काफ़ी सारी चीज़ें जो इंस्टॉल होगी। So it will take some time, काफ़ी टाइम भी लगेगा इंस्टॉलेशन में। मैं नेक्स्ट कर देता हूँ, सॉरी इंस्टॉल पे क्लिक कर चुका हूँ मैं। तो अब ये इंस्टॉलेशन इन प्रोग्रेस है, तो ये कुछ टाइम के बाद आपका इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। सो अपन को इंतजार करना पड़ेगा जब तक इंस्टॉलेशन कंप्लीट ना हो जाए।
सो सेटअप अभी फिनिश होने को आ रहा है। तो सेटअप होने के बाद ये बोल रहा है कंप्यूटर आपको रीस्टार्ट की ज़रूरत पड़ेगी। सो मैं कंप्यूटर रीस्टार्ट करता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं सेटअप कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ सब कुछ सक्सेस सक्सेस नज़र आ रहा है। तो ये सेटअप कंप्लीट हो चुका है एसक्यूएल सर्वर का अपना। सो आप स्टार्ट मेन्यू में जाएंगे और आप सर्च करने की कोशिश करेंगे you need SQL. तो अभी आपको यहाँ पे एसक्यूएल सर्वर का जो मैनेजमेंट स्टूडियो है बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल नहीं हुआ है, तो वो अपन को इंस्टॉल करना पड़ेगा अभी सेपरेटली। सो अभी उसके लिए वापस उसमें आप चेक कीजिए, थर्ड ऑप्शन आ रहा है install SQL server management tools, तो क्लिक ऑन that. तो जैसे आप इसको क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली अपन को उस लिंक पे ले जाएगा मैनेजमेंट स्टूडियो के। तो डाउनलोड एस एस एम एस नजर आ रहा है आपको, तो मैं इस लिंक पे क्लिक करता हूँ। तो इस पर क्लिक किया है, ये डाउनलोड शुरू हो चुका है। सो अपन इंतजार करते हैं डाउनलोड खत्म होने का। सो ये डाउनलोड चल रहा है अभी। तो ये डाउनलोड कंप्लीट हो गया है। अभी मैं इसका सेटअप रन करता हूँ। सो जहाँ पे भी आपको इंस्टॉल करना है उसका पाथ दे दीजिए। या मैं इसको क्लिक करता हूँ इंस्टॉल। काफ़ी सिंपल है, इसमें कुछ सेलेक्ट करना नहीं है, बस आप सिंपली इंस्टॉल पर क्लिक करिए, इंस्टॉल हो जाएगा। कुछ टाइम लगेगा पर ये इंस्टॉल होने के बाद अब इसके अंदर आप एसक्यूएल सर्वर इजीली ओपन कर सकते हैं। सो इंतजार करते हैं इसके फिनिश होने का। सो जैसा कि आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुल इंस्टॉल हो चुका है। तो ये रिस्टार्ट के लिए अगेन बोल रहा है, आपको कंप्यूटर रिस्टार्ट करना पड़ेगा। तो फिलहाल मैं इसको डायरेक्ट क्लोज कर देता हूँ और मैं जाता हूँ स्टार्ट विंडो पे, मैं सर्च करता हूँ एस एस एम एस। तो आपको यहाँ नज़र आ रहा है SQL server management studio app नज़र आ रही है आपको। यहाँ पे इसको आप ओपन कर सकते हैं। तो इसको मैं ओपन कर रहा हूँ। ये फर्स्ट इनिशियलाइज होने में टाइम ले रहा है। तो यहाँ पे आपके सर्वर का नाम बाय डिफॉल्ट जो आपके सिस्टम का नाम है वो आ रहा है। विंडोज ऑथेंटिकेशन अगर आप डालते हैं तो जो भी आपका विंडोज का पासवर्ड है वो आप डाल सकते हैं। तो मैं इसको कनेक्ट करता हूँ डायरेक्ट बाय डिफॉल्ट कि मेरे पासवर्ड कुछ भी नहीं है विंडोज पे, सो it's okay.
तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये सक्सेसफुली मैं डेटाबेस देख पा रहा हूँ सब कुछ। एंड अगेन मैं इसको कनेक्ट टू ऑब्जेक्ट, इसको अब मैं यहाँ पे करता हूँ एसक्यूएल सर्वर ऑथेंटिकेशन, इसको करता हूँ एसक्यूएल सर्वर ऑथेंटिकेशन एंड मैं यहाँ पे लगाता हूँ पासवर्ड जो मैंने डाला था एंड ट्राई करता हूँ कनेक्ट करने की, रिमेंबर करता हूँ पासवर्ड में, इसमें तो बार बार ना पूछे, वो यहाँ पे भी कनेक्ट हो गया है। तो बाय डिफॉल्ट यूजर नेम जो आता है ऐसे, और पासवर्ड जब जो इंस्टॉलेशन के दौरान आपने डाला है वो पासवर्ड आपको लगाना है। तो आप यहाँ देख सकते दोनों टाइप्स, दोनों तरीके से मैंने यहाँ पे इसको लॉगिन कर लिया एसक्यूएल सर्वर से और विंडोज ऑथेंटिकेशन से। और ये आपका सर्वर का नाम है, डेटाबेस इंजन है। इसके अलावा इसके अंदर एनालिसिस सर्विसेज है, रिपोर्टिंग सर्विसेज है, इंटीग्रेशन सर्विसेज है और Azure S S I S integration run time भी है। तो उनके बारे में भी अपन देखेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में अपन ने देखा SQL Server 2019 कैसे इंस्टॉल किया जाए और उसके साथ मैनेजमेंट स्टूडियो कैसे इंस्टॉल किया जाए और कैसे एसक्यूएल सर्वर को चालू किया जाए। तो एसक्यूएल सर्वर इंस्टॉलेशन के बाद आप देख सकते हैं इजीली यहाँ पे न्यू क्वेरी विंडो है, कंट्रोल एन करके भी आप टाइप कर सकते हैं। मैं इसमें करता हूँ, इसमें आपको जो भी क्वेरी रन करनी है, you can fire any queries. तो यहाँ पे आप कोई भी क्वेरी फायर कर सकते हैं, न्यू एंड सपोज अभी बस डेटाबेस नहीं है तो मैं कोई कस्टम फंक्शन कॉल करूंगा गेट डेट एंड रन करने के लिए आपका एफ आई और अदरवाइज आप एग्जीक्यूट पे क्लिक कर सकते हैं। तो आपको देख सकते हैं यहाँ पे डेट आ रही है। सो, अगले पार्ट में अपन देखने वाले हैं इसमें डेटाबेस कैसे बनाया जाए, टेबल्स कैसे बनाए जाए, कीज क्या है, रिलेशनशिप क्या है और बाकी बहुत सारी चीजें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। इसके अलावा अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, हम उनका जवाब जरूर देंगे। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।